Welcome back to nightingale nursing academy. आज मैं आपके लिए फिर से इन्फॉर्मेशन ले गई आ गई हूँ, जो कि ये rajasthan CHO का। जैसे कि आपको पता है कि rajasthan CHO का जो है रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है, जिसमें लगभग पंद्रह हज़ार एक सौ अड़तीस लोग का सिलेक्शन हो चुका है, ठीक है। मतलब यहाँ प्रोविजनल लिस्ट आया, अभी कंफर्म नहीं हुआ है कि इसमें से आधे लोग का जो है वो सिलेक्शन होगा, ठीक है। तो अभी सबसे पहले क्या होगा, इनका Document Verification होगा, उसके बाद ही सिलेक्शन होगा। तो Document Verification का डेट क्या है, तो इसके लिए मैं आपको पूरा इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ, बने रहिए वीडियो के एंड तक कि इसका डेट क्या होगा, ठीक है। और इसके पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे दिए गए जो सब्सक्राइब का बटन है उसको आपको प्रेस करना है, साइड में जो बेल आइकन है उसको आपको प्रेस करना है, ताकि जितना भी इन्फॉर्मेशन है नर्सिंग से रिलेटेड मेरे चैनल्स में वो आप तक पहुंचता रहे, सबसे पहले आप पाएँ, ठीक है। तो यहाँ पे हम चलते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो यहाँ पे न्यूज़ में इन्फॉर्मेशन आई थी, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी भर्ती की प्रोविजनल चयन सूची जारी, ठीक है। तो यहाँ पे हिंदुस्तान समाचार में जयपुर में आई इन्फॉर्मेशन, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर रघु शर्मा के निर्देश पर राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन निदेशालय द्वारा संविदा सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी CHO भर्ती हेतु स्क्रीनिंग परीक्षा 2020 के अंतर्गत 6310 विज्ञापित विज्ञापन विज्ञापित पद पर के लिए लिखित स्क्रीनिंग परीक्षा की विचारित सूची शनिवार को जारी कर दी गई है। जैसे कि आपको पता है कि शनिवार को इसका रिजल्ट जो है जारी हो चुका है। तो छः सौ छः हज़ार तीन सौ दस जो है पहले पोस्ट निकाला गया था इस संविदा CHO की भर्ती के लिए। इसके बाद क्या है कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के निदेशक नरेश कुमार ठकराल ने ठकराल ने बताया कि आ, इसके आ, क्या दिया गया है कि ने बताया कि परीक्षा 10 नवंबर 2020 को आयोजित की गई थी, ठीक है। 10 नवंबर को हुआ। तो उन्होंने बताया कि बाद में यह प्राप्त अतिरिक्त स्वीकृत अनुसार मतलब पंद्रह पंद्रह सौ फिर से उसमें ऐड किए गए थे, मतलब टोटल जो है वो सात हज़ार आठ सौ दस जो है पोस्ट टोटल थे, ठीक है। ठकराल ने बताया कि उक्त परीक्षा सफल अभ्यर्थियों को पात्रता की जाँच हेतु विज्ञापित पदों की संख्या के दोगुने अभ्यर्थियों की संख्या के दुगुने अभ्यर्थियों की विचारित सूची मतलब प्रोविजनल लिस्ट जो है वो वो जारी कर दिया गया है, ठीक है। इन अस्थायी रूप से शामिल किया गया है। आप सभी को पता है कि अभी प्रोविजनल लिस्ट आ चुका है, जिसमें पंद्रह हज़ार समथिंग लोगों का यहाँ पे प्रोविजनल लिस्ट में आया है, जिसमें कि सात हज़ार आठ सौ दस लोग का यहाँ पे सिलेक्शन होगा। तो ये Document Verification के बाद ही होगा, ठीक है। तो मिशन निदेशक ने बताया कि यह सूची चयन प्रक्रिया में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों को अभ्यर्थियों सुनिश्चित की जाने के क्रम में केवल दस्तावेज सत्यापन के उद्देश्य से है तथा यह चयन सूची वरीयता सूची नहीं है। अंतिम रूप से सफल विद्यार्थियों की सूची दस्तावेज सत्यापन के पश्चात जारी की जाएगी। तो अभी जो प्रोविजनल लिस्ट है वो परमानेंट अभी नहीं हुआ है। अभी क्या है, दस्तावेज क्या है, सत्यापन किया जाएगा, उसके बाद फिर जो अंतिम सूची बनेगी उसके बाद दस्तावेज सत्यापन होने के बाद वो फिर जारी की जाएगी, ठीक है। मतलब उनका परमानेंट सिलेक्शन हो जाएगा। तो दस्तावेज सत्यापन कार्य संभाग जो है आप जानते हैं कहाँ कहाँ पे सात जगह है, ठीक है, सात संभाग है।
यहाँ राजस्थान में, तो यहाँ पे मुख्यालय जयपुर, जोधपुर, अजमेर, उदयपुर, बीकानेर एंड कोटा किया जाना प्रस्तावित है। तो यहाँ पे आपका क्या होगा, दस्तावेज सत्यापन होगा। ये मुख्यालय जो है जयपुर, जोधपुर, अजमेर, उदयपुर एंड बीकानेर एंड कोटा में। यहाँ पे आप देख, यहाँ पे ये भी देख सकते हैं कि जो भरतपुर और जो जयपुर है, इन दोनों का जो सत्यापन होगा वो सिर्फ भरत जयपुर में किया जाएगा। भरतपुर का भी सत्यापन जयपुर में किया जाएगा। काउंसलों के विस्तृत कार्यक्रम के संबंध में विभाग की वेबसाइट के अन्य माध्यम से यथा समय पृथक से सूचित कर दिया जाएगा। मतलब यहाँ पे अगर Document Verification होगा तो इसका जो वेबसाइट है वहाँ पे आपको जाना है, इसका लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगी, ठीक है आपको, वरना आप मेरे चैनल पे बने रहिए तो मैं इसका वीडियो बना दूँगी तो आपको तुरंत पता चल जाएगा कि Document Verification कब होने वाला है, ठीक है। Then विभाग द्वारा अभ्यर्थियों की पात्रता की जांच CHO भर्ती परीक्षा हेतु ज्ञान विज्ञापन की शर्तों नियमों के अनुसार की जाएगी। पात्रता को समस्त शर्तें नियमानुसार पूर्ण नहीं करने वाले विद्यार्थियों की पात्रता विभाग द्वारा रद्द की जाएगी। तो यहाँ पे वेरिफिकेशन के बाद अगर कोई आ, कोई अभ्यर्थी का जैसे गलत हो गया, कोई स्पोर्ट कोटा से भरा है, उसके बाद सर्टिफिकेट नहीं है, तो फिर उनको निकाल दिया जाएगा, ठीक है। तो इस इसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पे सत्यता की जांच की जाएगी। इसके बाद क्या है कि आ, आ, आरक्षित सूची जारी की जाएगी। उन्होंने बताया कि उक्त विचारित सूची जो है भारत विभाग की वेबसाइट जो है W W W Raj Swasthya dot N I C dot in पर, जैसे कि आप सभी जानते हैं इस वेबसाइट को, इस वेबसाइट पे है वेरिफिकेशन का जो डेट है वो आ जाएगा। और आपको यहाँ वेरिफिकेशन करने के लिए आपको पता है कहाँ जाना है, ठीक है। आपको जोधपुर और जयपुर, अजमेर, उदयपुर और बीकानेर और कोटा जाना है। और जो भरतपुर से हैं वो भी जयपुर ही जाएंगे, उनका वेरिफिकेशन जो जयपुर में ही होगा। तो ये इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपको बताई, ठीक है। पे देख सकते हैं आप कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है W W W Raj Swasthya dot N I C dot in पे, यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे जो है इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अभी कोई अपडेट नहीं आई है इससे रिलेटेड, ठीक है। यहाँ पे बस रिजल्ट का ही शो हो रहा है, बाकी अभी आ, कुछ भी यहाँ पे दिखाया नहीं गया है, ठीक है। तो ये थी पूरी इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको आपको क्या करना है, आपको मेरे चैनल पे बने रहना है। और आज का वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एक इन्फॉर्मेशन मिल सके, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं न्यू अपडेट के साथ विथ न्यू वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय।